नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज की ये वीडियो पोषण ट्रैकर ऐप से रिलेटेड बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है। आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि ये जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो आंगनबाड़ी सेविकाओं के लिए कितनी समस्या बनी हुई है। जैसे कि विभाग की ओर से बोला गया था कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो तीस तारीख के बाद आपकी ये जो पोषण ट्रैकर ऐप की प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। और देखिए उसके बाद दो नए अपडेट आए हैं, इलेवन पॉइंट फाइव का और इलेवन पॉइंट सिक्स का। तो आप लोग देख ही रहे हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप में कितना भी अपडेट आए लेकिन आपकी ये जो समस्या है पोषण ट्रैकर ऐप की वो जल्द ठीक नहीं हो पा रही है। तो क्या करना होगा, कैसे ठीक होगा, पूरी वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो देखिए पहला जो परेशानी है वो आंगनबाड़ी सेविकाओं को बेनिफिशरी वाले कैटेगरी में है। यहाँ पे आप लोग जैसे ही कैटेगरी को ओपन करते हैं तो यहाँ पे तो पहले यहाँ पे ये जो लाभार्थियों की संख्या है वो यहाँ से हटा दिया गया है। हमने आपको 11.6 के बारे में बताया था। और उसके बाद यहाँ पे जो बच्चों की कैटेगरी है छः महीने से लेकर तीन साल और तीन से लेकर छः साल, तो ये जो दो कैटेगरी है वो आंगनबाड़ी सेविकाओं का ओपन ही नहीं हो पा रहा है, ना ही इसमें कोई वर्क हो पा रहा है। और ये जो तीन कैटेगरी है इन तीनों कैटेगरी में लाभार्थी जो है ओपन तो हो रहे हैं लेकिन आगे जो काम है वो कंप्लीट नहीं हो पा रहा है। जैसे कि देखिए ये जो तीन से छः साल वाले बच्चे हैं इसको आप लोग ओपन करते हैं तो ये इस प्रकार का जो रिफ्रेशिंग वाला ऑप्शन है इस प्रकार से आप लोग देख रहे होंगे। तो इसी प्रकार ये घूमता रहेगा, आपका ये जो कैटेगरी है ओपन ही नहीं होगा। कैसे जो बच्चों का ग्रोथ मॉनिटरिंग है या फिर और भी जो वर्क है वो कैसे कंप्लीट करेंगे। और देखिए जैसा कि हम लोग किसी लाभार्थी को यहाँ पे ऐड करने भी जाएं तो वो भी नहीं हो पा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं न्यू लाभार्थी हम लोग जोड़ने जाते हैं तो यहाँ पे इस प्रकार के मैसेज देखने को मिल रहे हैं, कोई भी डेटा आपके आगे शो ही नहीं कर रहा है। तो कैसे लाभार्थियों का लिस्ट है उसको हम लोग जोड़ेंगे। तो इन तमाम तरह की परेशानियों से आंगनबाड़ी सेविकाएँ जूझ रही हैं। और यहाँ पे जो भी कैटेगरी खोलिए वो उसमें ऐसा समस्या आप लोगों को देखने को मिल ही रही है। जैसे कि किसी किसी में तो लाभार्थी ओपन हो जा रहे हैं लेकिन जो न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आप लोग खोलेंगे तो देखिए इस प्रकार का समस्या आप लोग को देखने को मिल रहा है कि ये जो होम विजिट का शेड्यूल है इसको आप लोग ऑफलाइन मोड में भी कर सकते हैं, लेकिन अपडेट आता है लेकिन उस अपडेट के साथ जैसा बोला जाता है वैसा काम पोषण ट्रैकर ऐप में नहीं होता है। और जैसा कि ये जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो पूरे भारत की आंगनबाड़ी सेविकाएं यूज़ कर रही हैं और इस पोषण ट्रैकर ऐप को चलाते चलाते आंगनबाड़ी सेविकाएं परेशान हो जा रही हैं कि कितना भी अपडेट आए लेकिन ये जो मेन समस्या है सर्वर की वो परेशानी जल्दी ख़त्म नहीं हो पा रही है। पूरा पूरा दिन लग जा रहा है फिर भी कोई काम कंप्लीट नहीं हो पा रहा है। जैसे कि यहाँ पे होम विजिट वाले शेड्यूल को भी ओपन करते हैं तो यहाँ पे जो लाभार्थियों की कैटेगरी है जिसमें हम लोग डेली वर्क करते हैं, लाभार्थियों के घर पे होम विजिट करके उनका डाटा सबमिट करते हैं, तो यहाँ पे वो लाभार्थी का डाटा ओपन ही नहीं हो पा रहा है, तो कैसे काम होगा। यहाँ पे देख सकते हैं ना यहाँ पे खुल रहा है, ना यहाँ पे, ना यहाँ पे, कोई भी कैटेगरी ओपन ही नहीं हो पा रही है। में जब आंगनबाड़ी सेविकाएँ अपना हाजिरी बनाने जाती हैं तो वहाँ भी परेशानी हो रही है, हाजिरी जल्दी से बन ही नहीं पा रहा है। जो बच्चों की उपस्थिति है वो भी बनाने में काफ़ी समय लग रहा है। देखिए, इसको ठीक करने का एक ही उपाय है कि ये जो विभाग है, इस पोषण ट्रैकर ऐप की जो सर्वर की प्रॉब्लम है, पहले इसको पूरी तरीके से फिक्स कर ले कि सर्वर की जो प्रॉब्लम है ठीक हो जाए। तो ऐसी कितनी भी अपडेट आ चुकी है, लेकिन ये जो परेशानी है वो पूरी तरीके से फिक्स नहीं हो पा रही है। चाहे आप इस पोषण ट्रैकर ऐप को अनइंस्टॉल ही कर दीजिए, फिर इसे इंस्टॉल कीजिए, फिर भी ये परेशानी ठीक नहीं हो पा रही है। लॉग आउट कर दीजिए, फिर भी ये परेशानी ठीक नहीं हो पा रही है। तो ये परेशानी जब तक विभाग नहीं चाहेगा तब तक ये परेशानी ठीक नहीं होने वाली है। आप कुछ भी कर लीजिए, ये सर्वर की प्रॉब्लम है तो सर्वर को पहले विभाग की ओर से ठीक किया जाना चाहिए ताकि आंगनबाड़ी सेविकाओं को परेशानी ना हो, पूरा पूरा दिन ना निकले इस एक, एक काम के लिए। और भी काम होते हैं जो आंगनबाड़ी सेविकाओं को करने होते हैं। तो इस पोषण ट्रैकर ऐप में बहुत सी समस्या है। आंगनबाड़ी सेविकाएं जो हैं इस पोषण ट्रैकर ऐप के खिलाफ आवाज़ उठाइए कि जो पोषण ट्रैकर ऐप है उस पर हम लोग वर्क सही से नहीं कर पा रहे हैं, इसके लिए कोई नया सॉल्यूशन बताइए तभी हम लोग इस पर बढ़िया से काम कर पाएंगे। तो ये आप लोगों को एक बार आवाज़ उठानी पड़ेगी, तभी ये विभाग वाले समझेंगे। और आप लोगों को बोलते रहते हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप का काम कंप्लीट कीजिए, ये कीजिए, वो कीजिए, कहाँ से कंप्लीट होगा जब तक इस पोषण ट्रैकर ऐप की समस्या पूरी तरीके से ठीक ही नहीं किया जाएगा। तो बस आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आप लोग हमारी इन बातों से सहमत हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि विभाग को पता चले कि आखिर पोषण ट्रैकर ऐप में एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।